दोस्तों अगर आपके भी beard नहीं आ रहे हैं, मतलब आपके मूछ और यहाँ पर सिर्फ थोड़े beard आ रहे हैं, तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आप कैसे अपने beard को ग्रो कर सकते हैं। बिल्कुल अगर आपका एज 20, 22, 23, 25, 30 साल तक हो गई है तो भी आप अपने beard को उगा सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो चलिए कुछ मैं आपको अपना प्रूफ दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने अभी इस समय क्लीन सेव करा लिया, आपको विश्वास नहीं होगा बट ये फ़ोटो आप देखिए, ये मेरा ही फ़ोटो है। और यहाँ पर देख सकते हैं छोटे छोटे बाल आना स्टार्ट हो गए हैं। और इस साइड में भी दोस्तों मेरा फुल beard grow हुआ है। जो चीज़ मैं लगाया हूँ उसे लगाने के बाद मेरा फुल beard grow हुआ है, लेकिन सेव कराया तो मैं सिर्फ मुस्टैच छोड़ दिया और यहाँ पर हल्का फुल्का आ गया है, बट ये आपको दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन आप इस फोटो में ज़रा गौर से देखिए, ये मेरा ही तस्वीर है, यकीन हो गया। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरे पास है ये Mars by G H C का Biotin, ठीक है। ये Biotin टैबलेट दोस्तों आपका ये फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन पर मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों इसमें साठ टैबलेट रहते हैं। साठ टैबलेट को दोस्तों आपको शाम को मतलब डिनर करने के तुरंत पाँच छः मिनट बाद इसे खा लेना है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए इस टैबलेट का काम क्या है। जब आप minoxidil लगाएंगे फिर उसके बाद ये टैबलेट खाएंगे। टैबलेट का काम ये है, आपके जितने भी beard के जगह छोटे छोटे बेबी हेयर्स रहते हैं दोस्तों, क्या करता है ये उन्हें बूस्ट करता है, उन्हें ताज़ा तंदुरुस्त बनाता है। जितने भूरे मतलब ब्राउन ब्राउन हेयर्स होते हैं उन्हें काला बनाता है दोस्तों। इसका Biotin का ये काम है, ठीक है। और भी बहुत कुछ काम है इसका, लेकिन ज़्यादातर वर्क ये दोस्तों आपके हेयर्स पे करता है, ठीक है। अब ये देखिए मेरे पास दूसरा है, यहाँ पर, यहाँ पर ये है मेन चीज़ आपको मिल जाएगा minoxidil. जी हाँ दोस्तों, यही रामबाण सॉल्यूशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Mars by G S C का minoxidil है। दोस्तों इसे कैसे लगाना है, आपको एक shampoo भी लेना पड़ेगा, वो भी Mars by G S C का, क्योंकि मैंने जितना कुछ यूज किया है Mars by G S C का यूज किया हूँ मैं। आपको बारह तेरह सौ रुपये में मिल जाएगा। मैं उसका Link भी दे दिया हूँ और साथ में मैं उसका कूपन कोड भी दिया हूँ, आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा बिल्कुल, ठीक है। तो इसे कैसे लगाना दोस्तों, देखिए आप शाम को इसे लगाना है, इसे शाम को आपको लगाना है छः से सात बजे। आप अपना मुंह धो लीजिए अच्छे से shampoo से, एक shampoo भी इसके साथ आता है, उससे सिर्फ आपको मुंह धोना है। फिर उसके बाद अच्छे से उसे सुखा लेना है, ठीक है, ड्राई हो जाने दीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों आपको एक derma roller, जो कि बहुत अच्छा चीज़ है दोस्तों। पहले लोग इस पर विश्वास नहीं करते थे, लेकिन अब जिनके beard आए वो खुद खोल कर बोलते हैं हाँ भाई ये बहुत काम का है, ठीक है। दोस्तों इसे क्या करना, आपको अपने गालों पर ऐसे ऐसे रगड़ना है, लेकिन एक बात ध्यान रहे, आपको मुंह धोकर इसे यूज करना है। मुंह धोने से दोस्तों ये फ़ायदा होता है कि जितनी गंदगी होती है आपके फेस में जितने भी कड़ धूल होते हैं सब बाहर निकल जाते हैं। तो आपको ऐसे कम से कम पाँच छः मिनट तक आपको दोनों साइड में जहाँ जहाँ हेयर्स चाहिए वहाँ वहाँ पर इसे रगड़ना है और अच्छे से थोड़ा रेडनेस हो जाने दीजिए, लाल हो जाएगा तब जाकर ये minoxidil बहुत अच्छे से वर्क करेगा। अगर आप इसे derma roller को नहीं रगड़ते हैं, अगर minoxidil लगाते हैं तो दोस्तों उतना जल्दी वर्क नहीं करेगा, क्योंकि जब ये रेड हो जाता है तो बहुत जल्द एब्जॉर्ब करता है, मतलब सूख जाता है। तो चलिए इसका काम ख़त्म हो गया। एक चीज़ और है दोस्तों, ये ट्यूब है दोस्तों, इसे minoxidil में लगाकर देखिए यहाँ पर एक ड्रॉप निकल गया है। इसे वन एम एल लगाना है यहाँ तक आप देख सकते हैं, शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन आप जब भी परचेज कीजिएगा तो एक एम एल तक इसमें लगाना है। ओके, तो दोस्तों लगाने के बाद आपको क्या करना है, ये टैबलेट आपको खा लेना है खाना खाने के बाद, डेली आपको खाना है, छोड़ना नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चीज़ और है मेरे पास। देखिए जब सुबह होगा तो आपको एक कोकोनट ऑयल लेना है, ठीक है, क्योंकि जब minoxidil लगाएंगे तो शायद आप फर्स्ट टाइम लगाएंगे तो आपके स्किन पे थोड़ा ड्राइनेस होगी, तो आपको इसे लगा लेना है। ये ड्राइनेस को ख़त्म करता है। और एक चीज़ और, आपके ये बालों को भी बहुत जो है कि पोषण तत्व देता है, उसे काला घना मोटा ये भी करता है दोस्तों। तो आपको सिर्फ minoxidil से काम नहीं चलाना है, minoxidil के साथ जितना कुछ मैं बताया हूँ आपको डेली यूज करना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। अगर आप चाहते हैं फुल beard grow आपकी भी हो जाए तो दोस्तों इसे ज़रूर लगाना है। और हाँ, एक बात मैं इम्पोर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ दोस्तों, आपको पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप डेली, दोस्तों आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं डेली अभी भी मैं आईने में अपना मुंह देखता हूँ डेली। दिन में पहले शुरुआती में तो कम से कम दिन भर में चार पाँच बार अपना मुंह देखता था, यार कहाँ बेबी हेयर्स निकल रहे हैं, कहाँ पर दाढ़ी निकल रहे हैं। तो दोस्तों ये मैंने हरकत छोड़ दिया। अब मैं दो तीन दिन के बाद अपना beard को देखता हूँ। अगर आप इसे यूज करेंगे तो आप यकीन नहीं करेंगे, आप भी डेली देखेंगे। लेकिन दोस्तों ये बहुत स्लो प्रोसेस है दोस्तों, इसे कंप्लीट हो जाने के बाद आप खुद अपना रिजल्ट देखिएगा, हंड्रेड परसेंट आपका beard grow होगा बिल्कुल मेरी तरह, ठीक है दोस्तों। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो आपको लाइक कीजिए और चैनल के सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं beard से रिलेटेड वीडियो अपने इस यूट्यूब चैनल पर लेकर आता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।